हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त। देखो, मैंने पहले अनाउंस एक वीडियो बनाया था समथिंग पाँच सात दिन पहले, जिसमें मैंने अनाउंस कर दिया था कि मंडे या ट्यूसडे तक RPSC college lecturer की वैकेंसी का नोटिफिकेशन डाल देगा। लेकिन एक या दो दिन डिले हो गया, बाकी नोटिफिकेशन आ चुका है। मैं वीडियो लेट बना रहा हूँ, इसका सबसे बड़ा कारण है कि यहाँ पर गुर्जरों का आंदोलन चल रहा है, जिसकी वजह से नेटवर्क की प्रॉब्लम है यहाँ पर। अभी भी मैं वीडियो बनाने के लिए बाहर आया हुआ हूँ, ओनली वीडियो बनाने के लिए। अभी भी वहाँ पर तो नेट नहीं चल रहा है अलवर में, स्पेशली जो ईस्ट अलवर है वहाँ पर बिल्कुल नेट नहीं चल रहा, वेस्ट साइड में तो फिर भी चल रहा है। ठीक है, तो मैंने बताया था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर या कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी आ चुकी है। अब टाइम है हमारे पास सिलेक्शन लेने का यहाँ पर। ठीक है, तो अब हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं सब्जेक्ट का कि कौन से सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसी है। सभी को नोटिफिकेशन मिल गया तो मोस्टली सभी ने पढ़ लिया होगा ये सारी चीज़ तो। ठीक है, तो ये था इसका प्रोसेस सारा सारा आपको दिख रहा होगा अच्छे तरीके से, जिसको नहीं दिख रहा है वो देख सकते हो बिल्कुल। बॉटनी में तैंतीस है, केमिस्ट्री में चालीस है, मैथ में चौंतीस है, फिजिक्स में पैंतीस है, जूलॉजी में तीस है, ए बी एस टी में बयासी है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में एक सौ सत्ताईस है, ई ए एफ एम में छप्पन है, टेक्सटाइल डाइजिंग डिजाइनिंग पेंटिंग में एक है, जूलॉजी में आठ है, लॉ में आठ है, ड्राइंग एंड पेंटिंग में दस है, इकोनॉमिक्स में सैंतालीस है, इंग्लिश में पचपन है, ज्योग्राफी में अड़तालीस है, हिंदी में छियासठ है, हिस्ट्री में पचास है, सोशियोलॉजी में बयालीस है, म्यूजिक वोकल में तीन है और फिलोसॉफी में दो है, पॉलिटिकल साइंस में फिफ्टी सेवन है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में सिक्स है, संस्कृत में थर्टी नाइन है, उर्दू में फाइव है, home science food and nutrition nutrition में फाइव है, होम साइंस एजुकेशन एक्सटेंशन में एट है, होम साइंस होम मैनेजमेंट में सेवन है, होम साइंस चाइल्ड डेवलपमेंट में पाँच है, होम साइंस क्लॉथिंग टेक्सटाइल में छः है, एग्रीकल्चर में एक है और पंजाबी में दो सौ है। ऐसे टोटल मिला के यहाँ पर नौ सौ अट्ठारह टोटल पोस्ट हैं, जिनमें एक्स सर्विसमैन की टोटल पोस्ट हैं चौंतीस। ठीक है, तो ये पूरा पूरा प्रोसेस दिया हुआ है यहाँ पर कौन सी कैटेगरी की कितनी पोस्ट है, ये कैटेगरी वाइज भी इनको डिवाइड करके बता दिया गया है यहाँ पर। बहुत ही प्यार प्यारे तरीके से सारी चीज़ें समझाई गई हैं, बिल्कुल एक एक खोल खोल के। यहाँ पर देखो ये जनरल का है, ये एससी का, ये एसटी का, ये ओबीसी का, ये एमबीसी का, ये ईडब्ल्यूएस का। ठीक है, आराम से सारी सारी चीज़ें देख सकते हो आप। ठीक है, अब हम इसको एक एक पॉइंट पॉइंट करके पढ़ते हैं, सारी चीज़ें समझाते हुए पढ़ाऊँगा मैं आपको। ठीक है, देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पर लिखी हुई है कि विभाग की अधिसूचना दिनांक दिनांक सत्रह एक दो हज़ार तेरह के अनुसार किसी वर्ष विशेष में सीधी भर्ती के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति यथास्थिति, अनुसूचित जनजाति के पात्र उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध न होने की दशा के लिए इस प्रकार की आरक्षित रिक्तियों की पश्चावर्ती तीन भर्ती वर्षों के लिए अग्रगणित की जाएगी। ठीक है, इसमें लिखा हुआ है कि यदि आप अनुसूचित जाति के वैलिड नहीं हो, अनुसूचित जनजाति के वैलिड नहीं हो और आप वहाँ पर अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के अकॉर्डिंग फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपको तीन भर्ती वर्षों के लिए अग्रगणित कर दिया जाता है, मतलब आपको अनवैलिड कर दिया जाता है। ठीक है, तो इस बात को तो हम ज़्यादा अच्छी बात भी नहीं है पढ़ने लायक, हटाओ इसको, छोड़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं। राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षित पदों हेतु पात्र एवं उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होने पर इन पदों का नियमानुसार सामान्य प्रक्रिया से भरा जाएगा। ठीक है, यदि आप प्रेजेंट टाइम में जनरल, ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस ये जो रिजर्वेशन की जो कैटेगरीज हैं उसके अकॉर्डिंग आप वैलिड नहीं हो और आप इनके अकॉर्डिंग फॉर्म अप्लाई करते हो तो उस स्थिति में आपको क्या है, जनरल में काउंट किया जाएगा। ठीक है, यदि प्रेजेंट टाइम में एक समस्या चल रही है ईडब्ल्यूएस की, क्योंकि एसटी, एससी, ओबीसी इनका फिक्स है हमारा, लेकिन अभी हमें ईडब्ल्यूएस का पता नहीं चल पा रहा कि कुछ लोग हैं जो संशय में ईडब्ल्यूएस के में, तो आप यदि ईडब्ल्यूएस से फॉर्म अप्लाई करते हो और आप ईडब्ल्यूएस से वैलिड नहीं माने जाते हो तो टेंशन मत लेना, आप जनरल में काउंट होंगे। ठीक है, तो इसके अलावा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़े वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, भूतपूर्व सैनिक हेतु आरक्षित पदों का लाभ राजस्थान के मूल निवासियों को ही मिलेगा। यह भी ध्यान में रखना आप, ये जो रिजर्वेशन है ये केवल राजस्थान के जो निवासी हैं उनको ही मिलेगा, बाकी और किसी को नहीं मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखो, यहाँ पर कुछ कंडीशंस दी हुई हैं। Good academic record, at least 55% marks और an equivalent grade in a point scale whenever grading system grading system in followed at the master degree level in the relevant subject from Indian university और equivalent degree from a accredited foreign university. ठीक है, तो डायरेक्टली लिखा हुआ है कि यहाँ पर आपकी 55% होनी चाहिए। ठीक है, मास्टर डिग्री में, मास्टर डिग्री में आपकी मिनिमम 55% होनी चाहिए, या तो इंडिया की किसी यूनिवर्सिटी से या फिर जो फॉरेन यूनिवर्सिटी हैं वो किससे अक्रेडिटेट होनी चाहिए, यूजीसी से अक्रेडिटेट होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा besides fulfilling the above qualification the candidate must have clear the national eligibility test conduct by the UGC, CSIR और similar test accredited by the UGC like SLET SET. ठीक है, दूसरी कंडीशन यहाँ पर दी हुई है कि आपके पास या तो नेट होना चाहिए या स्लेट होना चाहिए, ये कंपलसरी है। टेंशन मतलब बाकी बिल्कुल लास्ट तक देखो, आपका हर डाउट कंप्लीट करूंगा मैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम।
Candidate who are or have been awarded a PhD degree in accordance with the University Grant Commission minimum standard at NET SET SLET for requirement and appointment for assistant professor. ठीक है, तो इसके लिए यदि आप <clears throat> रेगुलेशन 2019, रेगुलेशन 2019 के अकॉर्डिंग आप किसी भी यूनिवर्सिटी से पीएचडी हो तो आपका वो वैलिड रहेगा विदाउट नेट सेट के, क्योंकि 2009 का जो रेगुलेशन था उसके अकॉर्डिंग लोग पीएचडी कर लेते थे विदाउट नेट सेट, तो देन यू आर एलिजिबल. ठीक है, अब देखो यहाँ पर हिंदी में भी कुछ लिखा हुआ है। दिनांक 11 जुलाई 2009 से पूर्व एम फिल पीएचडी हेतु पाठ्यक्रमों के लिए पंजीकृत अभ्यर्थियों को प्रदान की जाने वाली डिग्री संबंधित संस्थान की तात्कालीन अध्यादेश उपबंधों विनियमों द्वारा अभिशासित होंगी और पीएचडी डिग्री धारक अभ्यर्थी को निम्नवत शर्तों को पूरा करने के अध्याधीन महाविद्यालयों में सहायक आचार्य पद की भर्ती नियुक्ति हेतु नेट सेट स्लेट की न्यूनतम पात्रता शर्तों की अनिवार्यता से छूट प्राप्त होगी। ठीक है, अब हम थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं। Working knowledge of Hindi writing and इसको तो हटाओ। अब हम पढ़ते हैं गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के बारे में। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड की परिभाषा देखो, थोड़ा ध्यान से पढ़ना यहाँ पर। विशेष उक्त शैक्षणिक अभिलेख उच्च अच्छे शैक्षणिक अभिलेख में अनुसूच अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर, अति पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर एवं निःशक्त जन वर्ग के अभ्यर्थियों को पाँच प्रतिशत अंकों की छूट दिया है। उक्त पाँच प्रतिशत अंकों की छूट औसत पचपन परसेंट अंकों में दिया है। सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी तथा स्नातक तीनों परीक्षाओं में पृथक अंकों में, देखो यहाँ से पढ़ना ध्यान से थोड़ा सा, सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी, स्नातक तीनों परीक्षाओं के अंकों में पृथक पृथक रूप से पाँच प्रतिशत अंकों की छूट दिए नहीं है। ठीक है, अब मैं समझाता हूँ यहाँ पर। देखो मास्टर डिग्री की यहाँ पर जनरल की बताई थी कि मिनिमम आपकी पचपन परसेंट होनी चाहिए मास्टर डिग्री में यदि आप जनरल से हो तो। ठीक है, यदि आप ओबीसी, एससी और एसटी से हो तो आपकी पाँच परसेंट की छूट है, आपकी मास्टर डिग्री में पचास परसेंट है, then you are eligible for this notification. ठीक है, मतलब आप जनरल से हो तो मास्टर डिग्री में आपकी मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट होनी चाहिए, आप ओबीसी, एससी, एसटी से हो तो आपकी मास्टर डिग्री में मिनिमम फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए। अगेन यहाँ पर दिया हुआ है सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी, स्नातक तीनों परीक्षाओं के अंकों में पृथक पृथक रूप से पाँच प्रतिशत अंकों की छूट देय नहीं है। तो इसका मतलब है कि आपकी सेकेंडरी, सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी और स्नातक, इन तीनों परीक्षाओं में आपकी मिनिमम पचपन पचपन परसेंट होनी चाहिए। ठीक है, आपकी सेकेंडरी में भी पचपन परसेंट होनी चाहिए, सीनियर सेकेंडरी में भी पचपन होनी चाहिए और स्नातक में भी पचपन होनी चाहिए। ठीक है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ठीक है, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो आप, चाहे जनरल हो, चाहे ओबीसी, चाहे एसटी, चाहे एससी, इन तीनों में आपकी मिनिमम 55% मार्क्स होने चाहिए। राजस्थान लोक सेवा आयोग की राज्य स्तरीय पात्रता परीक्षा सेट उत्तीर्ण अनिवार्य मान्य है। ठीक है, आप यदि सेट क्वालिफाई हो then you are eligible. आगे बात करते हैं, दिनांक उन्नीस नौ दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व स्नातकोत्तर स्तर की डिग्री प्राप्त अभ्यर्थियों को पीएचडी उपाधि धारण करने पर स्नातकोत्तर स्तर में 5% की छूट देकर 55 से 50%। ठीक है, इसको हटाओ। एज की बात की जाए तो एज भाई साहब एक सात दो हज़ार बीस को न्यूनतम 21 वर्ष व अधिकतम 40 वर्ष से कम होनी चाहिए। ठीक है, आपकी जो एज है वो एक सात दो हज़ार बीस तक 21 साल हो जानी चाहिए और 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बाकी एस सी एस टी के कैंडिडेटों को 5% की छूट है, ये आप ध्यान में रखना। जो आपकी एज में जो भी आपको रिलैक्सेशन मिलता है, जो भी आपको छूट मिलती है, वो छूट है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है सारा का सारा। इसके अलावा उक्त पद लिखित प्रतियोगिता परीक्षा साक्षात्कार के माध्यम से भरे जाएँगे। परीक्षा स्थान व तिथि के संबंध में यथासंभव सूची देय होगी। परीक्षा आपकी जो परीक्षा है, ठीक है, थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं हम। यहाँ पर ये फॉर्म डेट है नौ ग्यारह दो हज़ार बीस से आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। ठीक है, नौ ग्यारह दो हज़ार बीस से आठ बारह दो हज़ार बीस तक आपके फॉर्म भरे जाएँगे। ठीक है, नौ ग्यारह दो हज़ार बीस से आठ बारह दो हज़ार बीस तक आपके फॉर्म अप्लाई करे जाएँगे यहाँ पर। उसके बाद हम आगे डिस्कस करें, देखो एक बार फ़ी की बात कर लें तो जो जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनकी फ़ी है यहाँ पर कितनी, तीन सौ पचास रुपये। ठीक है, तीन सौ पचास रुपये। राजस्थान नॉन क्रीमीलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदकों का दो सौ पचास रुपये फ़ी है। समस्त निःशक्त जन राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जिनकी पारिवारिक आय दो पॉइंट पचास लाख से कम है के आवेदकों हेतु एक सौ पचास रुपये पे होगा। ठीक है, तो ये था यहाँ पर। अब इसके एग्जाम का शेड्यूल देखते हैं हम, एग्जाम किस तरीके से होगा। तो ध्यान रखो भाई, एग्जाम आपके दो सब्जेक्टिव पेपर होंगे, डेढ़ सौ नंबर के टोटल, पचहत्तर पचहत्तर नंबर, नंबर के। ठीक है, इसके अलावा पचास नंबर का आपका जनरल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान का पेपर होगा, जो सभी का कॉमन होगा, ठीक है, ये ध्यान में रखना। चौबीस नंबर का आपका इंटरव्यू होगा, क्या होगा, चौबीस नंबर का इंटरव्यू होगा। तो ये इससे रिलेटेड दो तीन बातें थी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। अब भाई लोगों देखो यहाँ पर कौन-कौन एलिजिबल कर सकता है फॉर्म, जो अभी मास्टर डिग्री में है प्रेजेंट टाइम में, ठीक है, जिन्होंने अभी मास्टर डिग्री में एडमिशन लिया है, then you are eligible for this, ठीक है। जिनका अभी नेट नहीं है वो भी एलिजिबल है यहाँ, क्योंकि आप नेट नहीं है आपके पास तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। ये वैकेंसी थोड़ा लंबा टाइम लेगी, आप सभी को पता है। तो जून में, जून 2021 में फिर से नेट का एग्जाम होने वाला है, तब आप फॉर्म अप्लाई करके नेट निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे, डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करवा के आने पड़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर। इसमें ऐसी कोई भी कंडीशन भी नहीं दी कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो इतने तारीख से पहले पहले के होने चाहिए। जैसे बिहार असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हुआ था, वहाँ पर दे दिया था उन्होंने बाकायदा कि फॉर्म की जो स्टार्टिंग डेट है उससे पहले पहले के डॉक्यूमेंट्स अप्रूव्ड होने चाहिए आपके, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, ठीक है। तो जिस दिन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा तब तक आप मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास, तब तक नेट होना चाहिए आपके पास या सेट होना चाहिए आपके पास, ठीक है। और इसके लिए अभी बहुत सारा टाइम बचा हुआ है। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम इसमें इंटरव्यू के टाइम में होगा, उससे पहले नहीं होगा। तो आप जिनके पास नेट नहीं है अभी, सेट नहीं है अभी, जिनकी अभी पीजी कंप्लीट नहीं है हुई, तो वो सभी भी ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और भाई लोगों सबसे दूसरी इम्पोर्टेंट बात, वो बात ये है, जो जनरल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान का पेपर है उसका मैं नया बैच स्टार्ट कर रहा हूँ आज से ही। आज से नया बैच स्टार्ट है, नौ तारीख से मेरी क्लास कंटिन्यू हो जाएँगी इसकी, ठीक है। तो यदि आप अब की बार इस मौके को नहीं छोड़ना चाहते हो, कॉलेज लेक्चरर बनना चाहते हो, तो प्लीज़ मेरा बैच ज़रूर ज्वाइन करें। बैच ज्वाइन करने के लिए नंबर है seven eight nine one three five zero four seven zero. ये मेरे व्हाट्सअप नंबर हैं, ये मेरे, इनके ऊपर आप मेरे को कॉल भी कर सक कॉल भी कर सकते हो ऑलवेज, ठीक है। नया बैच स्टार्ट कर रहा हूँ, बहुत एक्सपर्ट टीम रहेगी, ये ध्यान ध्यान में रखना। और एक्सपर्ट टीम में वो कैंडिडेट भी शामिल है जो प्रेजेंट टाइम में कॉलेज लेक्चरर भी हैं। इसके अलावा जिन्होंने 2014 वाला कॉलेज लेक्चरर का एग्जाम दिया था, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही थी और उस टाइम उनका सिलेक्शन भी हुआ था बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ, ठीक है। तो आप अब की बार रियल में कॉलेज लेक्चरर बनना चाहते हो तो प्लीज़ इन पर ज़रूर कॉन्टैक्ट करें और जनरल स्टडीज़ ऑफ राजस्थान के लिए मेरा बैच ज्वाइन करें। दूसरी कंडीशन, मैं यहाँ पर ज्योग्राफी का भी बैच चला रहा हूँ, तो यदि आप ज्योग्राफी से हो तो सबसे बेस्ट है, आप दोनों पेपरों के लिए मेरा बैच ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है।
और हम यहाँ पर आपको शॉर्ट एंड स्वीट कंटेंट देंगे, सबसे बेस्ट, सबसे शानदार वाली बात ये है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा इंटरव्यू की भी तैयारी करवाई जाएगी कि वहाँ पर इंटरव्यू में किस तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं, कैसा क्वेश्चन पूछते हैं, मतलब ओवरऑल आपकी जीरो लेवल से लेकर हंड्रेड परसेंट लेवल तक आपकी तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। इसके अलावा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक पड़ा हुआ है, तो आप उस टेलीग्राम ग्रुप के लिंक पर या टेलीग्राम ग्रुप पर मेरे को फॉलो कर सकते हो। वो टेलीग्राम ग्रुप कॉलेज लेक्चरर का ही है, RPSC college lecturer का ही, ठीक है। वहाँ पर हम आपस में नॉर्मली डिस्कशन करते रहेंगे। उस टेलीग्राम ग्रुप का कोई चार्ज नहीं है। बाकी जो मेरे पेड क्लास रहेंगी जीएस के पेपर की, ज्योग्राफी के पेपर की, उनका थोड़ा थोड़ा चार्ज रहेगा, अब भी बिल्कुल नाम मात्र चार्ज है। तो बेस्ट है, आप अब भी ज्वाइन करें अभी, क्योंकि स्टार्ट किया है मैंने बैच, तो स्टार्ट में मैं फ़ीस बिल्कुल कम रखता हूँ, ठीक है। तो फीस के रिगार्डिंग आप मेरे से कॉल कर सकते हो, मेरे से चैट कर सकते हो। चैट की बजाय प्रेजेंट टाइम में कॉल करें, क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क की प्रॉब्लम हो रही है अभी, ठीक है। तो इसके अलावा आपका कोई भी डाउट हो तो भी आप मेरे से पूछ सकते हो।